हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। अपन पढ़ रहे थे ICAR JET BHU के लिए agriculture, और agriculture में हमारा सेकंड नंबर टॉपिक चल रहा था soil science, मृदा विज्ञान। उसके हमने पांच क्लासें लगा ली हैं। प्रत्येक क्लास में 25 प्रश्न रहते हैं। अगर वो क्लासें आपने नहीं देखी है तो पीछे वाली क्लासें आप इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से फॉलो कर सकते हैं, या आप चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके सारी की सारी क्लासें देख सकते हैं। पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लेना, ताकि आपको प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन टाइम पे मिले और आप टाइम पे ही क्लास का आनंद उठाएं। फ्री ऑफ कॉस्ट लग रही क्लासें हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। पीछे का भी रिजल्ट हमारा 100% था, अब की बार भी ICAR JET और BHU में भी 100% रिजल्ट रहेगा। आप देख सकते हैं पीछे वाली क्लासें जाके भी। निःशुल्क क्लासें हैं सारी की सारी यूट्यूब के ऊपर है, एक भी क्लास अपन डिलीट नहीं करते। चलेगा, बिना किसी देरी के आज की क्लास को शुरू करते हैं। छः नंबर क्लास रहेगी आज हमारी। पौधे के शोषक भार का अधिकांश भाग बनने वाले पोषक तत्व निम्न में से प्राप्त होते हैं। चार ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, जल और वायु दोनों से। नेक्स्ट प्रश्न में लेग हीमोग्लोबिन लेग हीमोग्लोबिन निम्न में से निम्न में पाया जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, बैक बैक्टीरियोड्स के आसपास, बैक्टीरियोडस के आसपास, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। एंजोला में उपस्थित नत्रजन स्थिरीकारक सूक्ष्मजीव निम्न हैं। एंजोला में उपस्थित नत्रजन स्थिरीकारक सूक्ष्मजीव निम्न हैं। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, एनाबिना। ऑप्शन नंबर डी में क्या दे रखा है, एनाबिना। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। प्रोटीन उत्पादन के लिए अति महत्वपूर्ण पोषक तत्व निम्न में है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, नत्रजन है। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है नत्रजन। नेक्स्ट पे चलते हैं। एक उच्च धनायन विनिमय क्षमता सीईसी वाली मृदा निम्न को अधिक धारित अधिक धारित कर सकती है, अधिक धारित कर सकती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, फास्फेट, फॉस्फेट बोल सकते हैं इसको, फॉस्फेट। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। मुक्त जीवी यानी free living nitrogen fixings bacteria है, फिक्सिंग्स बैक्टीरिया है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, अजोटोबैक्टर। ऑप्शन नंबर सी में क्या दे रखा है? अजोटोबैक्टर्स दे रखा है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से कौन ऑक्सिन्स क्रिया के लिए दूसरे मैसेंजर की तरह कार्य करता है? दूसरे मैसेंजर की तरह कार्य करता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, I double A, option number A right होगा, आई डबल ए। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में आपको दे रखा है मृदा की पीएच मान में उल्लेखनीय परिवर्तन को सहन करने की क्षमता क्या कहलाती है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, उभय प्रतिरोधकता, उभय प्रतिरोधकता ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। पौधों के लिए आवश्यक किंतु लाभकारी तत्व कौन सा है? पौधों के लिए अनावश्यक, आवश्यक नहीं है, पौधों के लिए अनावश्यक किंतु लाभकारी तत्व, अनावश्यक भी है और लाभकारी तत्व है, कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, वेनेडियम एवं सोडियम, वेनेडियम एवं सोडियम पौधे के लिए 16 plus nickel is equal to सत्रह आवश्यक तत्व, आवश्यक तत्व होते हैं। एवं इसके अलावा चार तत्व सिलिकॉन, वेनेडियम, सोडियम्स और ये आपके पास में हो गया कोबाल्ट, लाभदायक तत्व माने गए हैं। तथा नीचे थोड़ा सा कर लेते हैं अपन, तथा सभी आवश्यक एवं लाभदायक तत्वों को सम्मिलित रूप से डीजे निकोल्स द्वारा कार्य के तत्व कहा जाता है, कार्य की तत्व कहा जाता है। नेक्स्ट है द्विबीजपत्रीय फसलों की जड़ों की ग्रंथियों में पाया जाता है, क्या पाया जाता है? ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, राइजोबियम जीवाणु, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। अधिक पीएच वाली भूमि में इन तत्वों की कमी होती है, अधिक पीएच वाली भूमि में इन तत्वों की कमी होती है। चार नीचे ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर्स इसमें आपके पास में बी राइट हो जाएगा, बोरॉन व लोहा, बोरॉन व लोहा ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। निम्न में से किस फसल को नत्रजन की अधिक आवश्यकता होती है? निम्न में से किस फसल को नत्रजन की अधिक आवश्यकता होती है? गन्ने को होती है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में आपको दे रखा है phosphorus penta oxide P two O five की गणना के लिए प्रयोग सूत्र होगा, के लिए प्रयोग सूत्र होगा, option option number D right हो जाएगा, phosphorus pentaoxide, option number D right होगा, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड पी गुणा दो दशमलव दो नौ।
म्यूरेट ऑफ पोटास का अच्छा प्रभाव पड़ता है। म्यूरेट ऑफ पोटास का अच्छा प्रभाव पड़ता है। और ये चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर इसमें सी राइट हो जाएगा, उदासीन भूमि में, उदासीन भूमि में ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में आपको दे रखा है मृदा वायु में ऑक्सीजन पाई जाती है। मृदा वायु में ऑक्सीजन पाई जाती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा बीस दशमलव तीन जीरो प्रतिशत परसेंटेज। निम्न मृदाओं में से किस समूह का क्षेत्रफल भारत में सर्वाधिक है? कौन सी मृदा है वो भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, जलोढ़ मृदा, जिसमें जल की अधिकता होती है जलोढ़ मृदा कहलाती है। जल से लोढ़ मृदा, परिपूर्ण मृदा, तो जलोढ़ मृदा होगी। निम्न में से कौन सा पदार्थ मृदा की क्षारीयता को सुधारने के लिए प्रयोग किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, जिप्सम। क्षारीयता को सुधारने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। पौधों नत्रजन जिस पौधा नत्रजन जिस रूप में लेता है वह है, पौधा नत्रजन जिस रूप में लेता है वह कौन सा है? चार ऑप्शन दे रखे हैं। Option number B right right हो जाएगा नाइट्रेट। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। चूना का प्रयोग किस प्रकार की भूमि के सुधार के लिए किया जाता है? चूने चूने का प्रयोग किस प्रकार की भूमि के सुधार के लिए किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं। ये प्रश्न भी अपन पीछे पढ़ के आ चुके हैं। तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, अम्लीय मृदा को। अम्लीय मृदा या मृदा की अम्लीयता को सुधारने के लिए चूने का प्रयोग किया जाता है। और वैसे भी पढ़ के आए थे कि पीएच के मान को सुधारने के लिए, पीएच के मान को सुधारने के लिए चूने का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है आठ दशमलव पाँच पीएच से अधिक वाली अधिक वाली भूमि होती है। आठ दशमलव पाँच पीएच से अधिक वाली भूमि क्षारीय होती है, अम्लीय होती है या लवणीय होती है, तटस्थ होती है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्षारीय। क्या होगी? आठ दशमलव पाँच पीएच से अधिक वाली भूमि क्षारीय होती है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। पौधों द्वारा भूमि में अवशोषित किए जाने वाले सूक्ष्म तत्व हैं। पौधों द्वारा भूमि से अवशोषित किए जाने वाले सूक्ष्म तत्व हैं। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, आठ तत्व हैं। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न में आपको दे रखा है कि निम्न में से कौन सा जीवाश्म या जीवांश खाद है। निम्न में से कौन सा जीवांश खाद है? चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा इसमें। सी में दे रखा है नीम की खली, नीम की खली ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट है काली मृदा का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? काली मृदा का क्षेत्रफल सर्वाधिक कहाँ पे है? पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, मध्य प्रदेश। इसको अपन एमपी बोलते हैं। मध्य प्रदेश यानी एमपी में काली मृदा का क्षेत्रफल सर्वाधिक है। तो इस इस प्रकार से हमने आज की क्लास में 25 क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं, 25 क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर सभी विद्यार्थी मिलके करेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताएंगे क्लास कैसी लग रही है। कोई आपको कमी महसूस हो रही है तो वो भी बताएं, आपको अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबा लेना, ताकि प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे टाइम रहते हुए। चलिएगा आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।